लोकसफ़ चनाओ के नतीजों से पहले महगाई की मार पड़ गई है जहां अमूल का दूध महगा हो गया है गुजरात सहकारी दुग्ध विपनन महासंग ने ये कहा है कि दूध के संचालन और उत्पादन की कुल लागत में व्रिधी होने की वजह से आज से हर तरीके के दूध और डेरी उत्पादों का विपनन GCMMF करती है और GCMMF के प्रवंधन निदेशक जयन महता ने बताया है कि अमूल ब्रांड के तहत हर तरीके के दूध की कीमत में 2 रुपे क्रती लीटर की बढ़ोतरी हमने कर दी है आपको बता दें कि पिछली बार अमूल दूध की की कीमत फरवरी 2023 में बढ़ाई गई थी और महता ने ये भी जानकारी दी कि किसानों को उनकी बढ़ी हुई उत्पादन लागत की भरपाई के लिए ये व्रिधी भी जरूरी है अब ताजा बढ़ोतरी के साथ जो 500 mm अमूल भैस का दूध है और 500 mm अमूल गोल्ड दूध और 500 ml अमूल शक्ती दूध जैसे दूध की जो संशोधित कीमते हैं वो अब बढ़ गई है जो 36 रुपे में आता था जो 32 रुपे में आता था माफ कीजिए गा Olympics और 31 रुपे में आता था जो के औसत खाद महगाई से काफी कम है ये ध्यान देने वाली बात है कि फरवरी 2023 में अमूल के प्रमुख ने बाजारों में ताजा पाउच दूद की कीमतों में कोई व्रिधी नहीं की है और दूद के संचालन और उतपादन की जो समग्र लागत में व्रिधी हुई है उसकी रुपे में से करीब 80 पैसे उतपादों को देता है और बयान में ये भी कहा गया है कि कीमत में संशोधन से हमारे दूद उतपादों को लाबकारी दूद की कीमतों को बनाए रखने और उन्हें और दूद उतपादन के लिए प्रोटसाहित करने में मदद मिलेगी वही इस लोकसभा नतीजों से पहले महंगाई का एक और जटका भी लग गया है आपको बता दें कि सिर्फ दूद के ही कीमतों में इजाफा नहीं किया गया है बलकि आपका सफर जो है वो भी महंगा होने जा रहा है तो आज से जहां दूद की बढ़ी हुई कीमते लागू हो गई है त है कि टोल की कीमतों में बढ़ोतरी कर दी गई है और पूरी तरीके से जो सफर है वो भी अब महंगा होने जा रहा है क्यों टोल की कीमते बढ़ाई गई है उसको भी लेकर ये कहा जा रहा है कि कई समय से बहुत पहले से ही टोल की कीमतों में बढ़ोतरी नहीं की गई थी इस सफर करनी के लिए